मैं कभी अपने उम्मीदवार के खिलाफ नाम नहीं लेता। Shatrughan Sinha को 3 लाख वोटों से हराया और इस बार भी जीत होगी प्रामाणिक। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। बात करते हैं Patna Sahib Loksabha Seat की। जी हां, Patna Sahib Loksabha Seat, पटना की दो सीटों की अगर बात की जाए तो एक तरफ पाटलिपुत्रा है, जहां लालू की बेटी बनाम रामकृपाल यादव की लड़ाई दिलचस्प है, तो दूसरी तरफ पटना साहिब की लड़ाई भी अब दिलचस्प हो गई है, क्योंकि Ravi Shankar prasad जो यहां वर्तमान में सांसद हैं, केंद्र में मंत्री रहे हैं, उनके खिलाफ कांग्रेस ने अंशुल अभिजीत को उतार दिया है। अब अंशुल अभिजीत का परिचय दे दें आपको, क्योंकि अंशुल अभिजीत मीरा कुमार के बेटे हैं। जी हाँ, अंशुल अभिजीत एक म-, म-, मजबूत कैंडिडेट अगर कहा जाए Ravishankarprasad के खिलाफ हो सकते हैं। मीरा कुमार के बेटे हैं। कांग्रेस में वो कई, अ, वर्षों से कांग्रेस की सेवा कर रहे हैं, कांग्रेस में वो शामिल हैं। वैसी स्थिति में अंशुल अभिजीत को पटना साहिब सीट से कांग्रेस ने टिकट दिया है। इसके पीछे की वजह आपको बताएंगे, लेकिन सबसे पहले बताएं कि Ravi Shankar prasad के सामने अंशुल अभिजीत नाम की चुनौती है, यानी मु-, मीरा कुमार के बेटे सामने हैं, तो वैसी स्थिति में क्या कुछ कह रहे हैं Ravishankarprasad, उनके सामने जो चुनौती है, तो वो बयान आपको सुनवाते हैं। छोटा बयान है, आप एक दो बार सुनिए और स्पष्ट तौर पर समझिए।
सर, आपके खिलाफ है वो मीरा कुमार के बेटा को उम्मीदवार बनाया गया, कितनी बड़ी चुनौती है?
मैं कभी अपने खिलाफ उम्मीदवार का नाम नहीं लेता। Shatrughan Sinha लड़े, उनको लगभग 3 लाख वोट से हराया, मैं नाम नहीं लिया। वो आए हैं, उनका स्वागत है। यहाँ हमारी जीत होगी, निर्णायक, प्रामाणिक, प्रभावी। Thank you.
Sir, आपके खिलाफ है वो मीरा कुमार के बेटा को उम्मीदवार बनाया गया, कितनी बड़ी चुनौती है?
मैं कभी अपने खिलाफ उम्मीदवार का नाम नहीं लेता। Shatrughan Sinha लड़े, उनको लगभग 3 लाख वोट से हराया, मैं नाम नहीं लिया। वो आए हैं, उनका स्वागत है। यहाँ हमारी जीत होगी, निर्णायक, प्रामाणिक, प्रभावी। Thank you.
तो सुना आपने उनके बयान को, एक दो बार सुना और समझ गए होंगे कि Ravishankarprasad अपनी जीत को लेकर पूरी तरह आश्वस्त हैं। उनका कहना है कि मेरे खिलाफ जो उम्मीदवार होते हैं मैं उनका नाम नहीं लेता। और जो पिछली बार मो-, उन्होंने बताया कि Shatrughan Sinha को 3 लाख वोटों से हराया था और इस बार भी मेरी प्रमाणिक जीत होगी, तो जीत का दावा Ravishankarprasad ने कर दिया है। इधर अंशुल अभिजीत मैदान में उतर गए हैं। अब आपको थोड़ा अंशुल अभिजीत के बारे में बताएं कि जिस तरह से अंशुल अभिजीत पटना साहिब से चुनाव क्यों लड़ रहे हैं? बड़ा सवाल ये भी लोगों के जेहन में खड़ा हो रहा है कि अंशुल अभिजीत के लिए तो सासाराम सबसे बेहतर सीट थी, जहां से उनकी मां मीरा कुमार चुनाव लड़ती हैं और उससे पहले उनके नाना <clears throat> देश के उप पूर्व उप प्रधानमंत्री बाबू जगजीवन राम चुनाव लड़ते रहे हैं। तो आखिर उस सीट से अंशुल कुमार ने चुनाव लड़ना क्यों नहीं जरूरी समझा? पटना साहिब की सीट उन्हें क्यों दी गई? तो आपको बताएं कि अंशुल अभिजीत वहां से लड़ने के योग्य नहीं है, क्योंकि सासाराम सुरक्षित सीट है और अंशुल अभिजीत वहां से उम्मीदवार इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि वो पिछड़ा वर्ग से आते हैं। मां जरूर जरूर महादलित समुदाय से आती हैं, लेकिन जो पिता हैं उनके मंजुल कुमार, वो कुशवाहा समाज से आते हैं। उस आधार पर उनका जो है वो दावेदारी उनकी सासाराम से नहीं बनी। वैसी स्थिति में उन्हें पटना साहिब सीट से उतारा गया है। अंशुल अभिजीत के बारे में बता दें कि जिस तरह से काफी लंबे समय तक जो है सस्पेंस बना रहा, अंशुल अभिजीत के नाम की चर्चा होती रही, लिस्ट भी जारी किया गया कांग्रेस की तरफ से। अंतिम छह उम्मीदवार जो बचे थे बिहार के अंदर, उसमें पांच नाम नाम जो है वो जारी कर दिए गए, लेकिन छठा नाम अंशुल अभिजीत का वो सस्पेंस में ही बना रहा। अगले दिन अंशुल अभिजीत के नाम का ऐलान किया गया। हम आपको बताएं कि जिस तरह से पटना साहिब की अगर बात करें तो पटना साहिब में आखिरी दौर में चुनाव होना है। आखिरी दौर यानी सातवें चरण में एक जून को पटना साहिब में वोट डाले जाएंगे। तो वैसी स्थिति में फिलहाल अभी पटना साहिब में सरगर्मी उतनी ज्यादा नहीं दिख रही है सीट पर, लेकिन नेता अपना अपना जोर लगा रहे हैं, मैदान में उतरे हैं। अंशुल अभिजीत भी उतरे हुए हैं। आपको बताएं कि अंशुल अभिजीत का जो व्यवहार है, चर्चा इनकी कम होती रही है। कांग्रेस के नेता के तौर पर ये लंबे वक्त से काम कर रहे हैं और जो राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं फिलहाल अभी कांग्रेस के अंशुल अभिजीत, सौम्य व्यवहार वाले हैं और किसी भी मुद्दे पर उनकी प्रतिक्रिया तथ्यपूर्ण एवं राजनीतिक सूचिता वाली होती है। मीरा कुमार का सौम्य व्यक्तित्व आपने देखा ही है। मीरा कुमार जो लोकसभा अध्यक्ष रही हैं, मीरा कुमार के बेटे हैं और मीरा कुमार के व्यक्तित्व से काफ़ी मेल खाता है अंशुल अभिजीत का व्यक्तित्व और काफ़ी सौम्य और संयमित व्यवहार वाले माने जाते हैं। और आपको बताएं कि इतिहास व राजनीति शास्त्र पर अच्छी पकड़ रखते हैं और वो कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय से एमफिल और पीएचडी कर चुके हैं और राजनीति इन्हें विरासत में मिली है। हम आपको बताएं कि सासाराम में से मृत्यु पर्यंत आठ बार सांसद रहे जगजीवन राम इनके नाना हैं, जो उप प्रधानमंत्री तक रहे। इनकी दादी सुमित्रा देवी के नाम पर बिहार सरकार में पहली महिला कैबिनेट होने के जो मंत्री होने का रिकॉर्ड दर्ज है। मां मीरा कुमार पांच बार सांसद चुनी जाने वाली बिहार की एकमात्र महिला हैं। सासाराम से पहले मीरा कुमार दो बार दिल्ली में करोल बाग और एक बार उत्तर प्रदेश में बिजनौर से सांसद रह चुकी हैं। तो नाना आठ बार सांसद रहे, मृत्यु पर्यंत, यानी जब तक उनकी मृत्यु नहीं हुई तब तक वो सांसद रहे। दादी के बारे में बताएं तो दादी बिहार सरकार में पहली कैबिनेट महिला मंत्री बनी। उसके अलावा माँ जो है पांच बार सांसद रही, जिसमें सासाराम से सांसद रही। उसके अलावा दिल्ली और यूपी की सीट से भी उन्होंने जीत हासिल की और सांसद बनी। तो ऐसे में बड़ा लंबा राजनीतिक बैकग्राउंड है अंशुल अभिजीत का। दूसरी तरफ Ravishankarprasad हैं, जो बीजेपी के तेज तर्रार प्रवक्ता हैं, केंद्र में मंत्री रह चुके हैं, बड़े-बड़े पदों को संभाल चुके हैं। वैसी स्थिति में Ravishankarprasad जो पटना साहिब से जीते रहे हैं और जिस तरह से उन्होंने दावा ठोका है, जिस तरह से उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि उनकी स्पष्ट जीत होने जा रही है पटना साहिब से। तो अगर यूं कहें कि Ravishankarprasad बिहार के बड़े दिग्गज नेताओं में शुमार हैं, तो वैसी स्थिति में रवि-, Ravishankarprasad अपने जीत के प्रति आश्वस्त हैं। तो अब क्या होगा, मैदान में एक तरफ Ravishankarprasad हैं तो दूसरे तरफ मीरा कुमार के बेटे अंशुल अभिजीत हैं। सियासी तौर पर अगर कहा जाए तो वो नए हैं और Ravishankarprasad पुराने। तो अब ये जो जंग है बड़ी ही दिलचस्प होगी पटना साहिब पर अगर देखा जाए तो। और जिस तरह से बिहार में सियासी समीकरणों को साधा जा रहा है, जिस तरह से अगड़ा बनाम पिछड़ा की लड़ाई देखी जा रही है, तो पटना साहिब सीट पर भी कुछ वैसा ही देखने को मिलेगा, क्योंकि जिस तरह से Ravishankarprasad कायस्थ समुदाय से आते हैं तो दूसरी तरफ अंशुल अभिजीत जो है उनके पिता कुशवाहा समाज से हैं और माँ दलित समुदाय से आती हैं, तो वैसी स्थिति में लड़ाई बड़ी ही दिलचस्प होगी। हालांकि आपको बताएं कि जो पटना साहिब का जातीय समीकरण है, कायस्थ बहुल सीट है और कुल मिला जुला कर अगर कहा जाए तो बीजेपी के जो शहरी इलाके हैं, पटना साहिब के जो ज़्यादातर जो है इलाके वो पटना जो राजधानी क्षेत्र है उस शहरी इलाके उसमें आते हैं। तो वैसी स्थिति में मर- <clears throat> ये जो सीट है काफ़ी महत्वपूर्ण सीट है, क्योंकि पटना राजधानी क्षेत्र की ये सीट है, तो वैसे में तमाम निगाहें पटना साहिब पर टिकी होंगी। हालांकि इसके लिए आखिरी चरण तक का इंतजार करना होगा, जब एक जून को यहाँ वोट डाले जाएंगे। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।